सो फ्रेंड्स, हम लोग जो है वो ये वाला प्रॉब्लम कर रहे थे इंजेट टैंक का। तो इंजेट टैंक में हमने जो है वो टॉप डोम और टॉप रिंग बीम का डिज़ाइन कर लिया है। अब हमें Cylindrical Wall और Middle Ring Beam का डिज़ाइन करना है। So let's proceed further. I hope कि आपने जो है वो पार्ट वन वीडियो देख लिया होगा, क्योंकि अगर आप वो नहीं देखोगे तो फिर आप, आ, आपको आगे की डिज़ाइन नहीं समझ में आएगी। ओके, तो let's move to, uh, design of Cylindrical Wall। तो design, uh, design of Cylindrical Wall में हम जो है हमारा जो है वो मैक्सिमम हुप टेंशन जो है वो बेस ऑफ वॉल पे अकर होता है और उसकी value gamma W H into R होती है। Okay, so gamma W thousand into nine point eight one into H की वैल्यू यानी हाइट ऑफ the wall और आर की वैल्यू यानी रेडियस। ओके, सो ये आर वन नहीं है, ये आर है। ओके, I hope कि आपको वीडियो, अ, जो फर्स्ट वीडियो था उसमें आर और आर वन के बीच में डिफरेंस समझ में आया होगा। ओके, सो यहाँ पे जो है वो by ten to power three unit kilo newton का मेंटेन करने के लिए मैंने किया है। तो जो हुप टेंशन है वो आ रही है two hundred sixty four point eight seven kilo newton. Okay, अब ये जो है वो एरिया ऑफ स्टील जो रिक्वायर्ड होगी वो hoop tension divided by sigma S T होती है। सिग्मा एस टी कितनी होती है 130, मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है। और टी की वैल्यू जो है वो हमारी यहाँ पे निकल के आई है। सो ये जो है वो और ten S power three unit maintain करने के लिए है एम एम स्क्वायर में। तो ये हमारी वैल्यू आ रही है two zero three seven point five M M square. Okay, अब इसके लिए जो है वो हम लोग चेक करेंगे कि कौन सा, अ, डाया ऑफ बार जो है वो सफिशिएंट होगा। तो सिक्सटीन, अ, फाइव, फाइव का बार अगर यूज़ करते हैं तो thousand into, pi by four into sixteen square by A S T, तो ये हमारी आ रही है ninety eight point six eight. Okay, तो हम लोग प्रोवाइड करेंगे, अ, six five, sixteen five at the rate of ninety five M M centre to centre. Okay, अब इसके साथ ही जो है वो आप अगर आप देखो कि, अ, ये जो I S code है, okay, I S three three seven zero part two, तो इसमें जो है वो कुछ दिया गया हुआ है टेबल थ्री में। ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला वर्जन है। देखो आप table three, maximum tensile stress in steel reinforcement for crack control in walls and slabs. Okay, so यहाँ पे जो है वो वॉल है, तो वॉल में अगर आप देखो कि सिक्सटीन में जो है वो मैक्सिमम हमारी, अ, मीन्स, अ, स्पेसिंग वन हंड्रेड होनी चाहिए, तो हमने नाइन्टी फाइव प्रोवाइड किया है, यानी कि सही है। अगर हमारी स्पेसिंग वन हंड्रेड से ज़्यादा आती तो हम लोग उसे हंड्रेड तक ही लिमिटेड रखते या फिर वन ट्वेंटी फाइव तक, वन ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा लिमिटेड नहीं रखते। सो ये बात आपको इस टेबल के हिसाब से पता होनी चाहिए। मीन्स एग्जाम में आप इस टेबल को ज़रूर देख लें कि आपकी वैल्यू जो है वो उससे एक्सीड तो नहीं कर रही। अब इसके बाद जो है वो हम लोग देखते हैं कि ए एस टी हमने जो प्रोवाइड किया है, ओके, ए एस टी हमने जो प्रोवाइड किया है, क्या वो, अ, ए एस टी जैसे कि सिक्सटीन फाइव हमने प्रोवाइड किया, तो उस हिसाब से जो है वो हमारी thousand into area, pi by four into sixteen square by जो भी स्पेसिंग है हमारी हमने वो, तो ये यहाँ ए एस टी प्रोवाइडेड आ रही है two one one six point four M M square. Okay, so, अ, हम लोग जो है वो ये वाला एक्सप्रेशन को फिर से यूज़ करेंगे। ये एक्सप्रेशन मैंने यूज़ किया था पिछले बार, तो वहाँ पे मैंने जो है वो यूज़ किया था, तो ये वाला देख लो आप, ये वाले एक्सप्रेशन की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने ए सी निकालने के लिए यूज़ किया था, लेकिन इस बार जो है वो हम लोग ये वाला एक्सप्रेशन यूज़ करेंगे थिकनेस निकालने के लिए। ओके, सो यहाँ पे जो है वो जो भी हमारा हुप टेंशन आया था ऊपर में वो divided by thousand into thickness, ये थाउजेंड मीन्स पर मीटर और इंटू थिकनेस और M minus one into ए एस टी एम और ए एस टी ये सब कैसे निकालना है एम कैसे निकालना है, ये सभी मैंने पिछले बार बता दिया था। तो nine point three three minus one into A S T provided okay यहाँ पे ए एस टी रिक्वायर्ड नहीं ए एस टी प्रोवाइडेड जो आपका आ रहा है वो यहाँ पे आपको लिखना है। और सिग्मा सी टी की वैल्यू ये भी मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था, वो हमारी वन पॉइंट फाइव आ रही थी। सो वहाँ से जो है वो वैल्यू हमारी थिकनेस आ रही है one hundred fifty nine M M तो हमारी थिकनेस अराउंड वन सिक्सटी आ रही है तो मैंने जो है वो थोड़ा सा बढ़ा के one hundred seventy five M M का थिक वॉल प्रोवाइड किया है ओके सो I hope कि आपको जो है वो मीन्स हुप टेंशन हुप टेंशन में कैसे जो है वो वॉल, जैसे वॉल अगर आपका हमारा सिलेंड्रिकल नहीं होगा ना, तो ये वाला जो स्टील, ओके मीन्स जो स्टील ऐसे प्रोवाइड करेंगे वो वाली स्टील जो है वो उसके बारे में यहाँ पे दिया गया हुआ है कि ये वाली स्टील जो है वो हमारी सॉरी ये जो थिकनेस है, ओके ये 175, तो ये वाली थिकनेस आ गई। अब यहाँ पे मिनिमम जो है वो ए एस टी ये वाली स्टील तो हमने प्रोवाइड की है sixteen five at the rate of ninety five M M centre to centre, ये तो सर्कुलर वाली है, लेकिन जो परपेंडिकुलर वाली होगी, ओके वर्टिकल में जो रॉड लगी होगी, जैसे मैं डॉट डॉट कर रहा हूँ, तो वो वाली का भी हमें पता होना चाहिए। तो वर्टिकल इन्फोर्समेंट के बारे में हम लोग फिर से जो है वो ये वाली I S code पे रेफर करेंगे, I S three three seven zero part two twenty twenty one, और इसमें जो है वो टेबल फाइव में अगर आप देखोगे तो हमें पॉइंट टू एट परसेंट जो है वो मीन्स स्टील लेना है। तो पॉइंट टू एट परसेंट हमने फिर से निकाला, okay point two eight percent हमने निकाला और यहाँ से जो है वो हमें आ रही है four ninety M M square. तो हम लोग इसे जो है वो दो फेस में डिवाइड करेंगे, मीन्स दो फेस में, एक फ्रंट और एक, एक आउटर और एक इनर में। तो स्पेसिंग यहाँ से निकल के आ रही है four hundred sixty one point six M M square. लेकिन I S code पे अगर हम जाएँ तो हमें यहाँ पे से, से जो है वो पता चलता है, मीन्स अगर आप देखोगे तो ये हमारी मेरी तो स्पेसिंग निकल के आ रही है four hundred sixty one M M, okay लेकिन I S code के हिसाब, हिसाब से अगर आप जाओगे तो यहाँ पे हमें लेस स्पेसिंग पे ही प्रोवाइड करना पड़ेगा। मीन्स फिर से जो है वो हम लोग रेफर देंगे ये टेबल थ्री का, और यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे twelve five at the rate of hundred M M, okay. So इसका रेफरेंस आपको देना होगा वर्टिकल वॉल में, क्योंकि यहाँ पे आप देखो कि वॉल्स लिखा गया हुआ है ना, तो इसलिए वॉल में जो भी आपको रिइंफोर्समेंट दे रहे हो वर्टिकल वाला वो आपको देना पड़ेगा। हुप स्टील वाला भी आपको रेफर करना पड़ेगा और वर्टिकल वाला भी, ओके। सो I hope कि आपको जो है वो ये वाला पार्ट क्लियर हुआ। अब इसकी डिटेलिंग देखो, तो डिटेलिंग हमारी क्रॉस सेक्शन अगर वॉल की देखें तो ये जो ये वाला जो वॉल है, ओके, ये जो ये जो रिंग है जो कि डॉट डॉट से मैंने दिखाया है, तो ये डॉट डॉट वाला तो क्या है सिक्सटीन फाइव है, ओके, तो at the rate of ninety five M M centre to centre, और जो वर्टिकल वॉल है, वर्टिकल सॉरी रिइंफोर्समेंट है, वो twelve five at the rate of hundred M M centre to centre. तो ये ऐसी डिटेलिंग आपको हर बार डिज़ाइन के बाद करनी है। इसके बाद जो है वो डिज़ाइन आती है रिंग बीम की। तो रिंग बीम कहाँ पे होता है, तो ये वाला जो है वो बी है, इसी को रिंग बीम बोल रहे हैं, ओके। सो ये वाली जो है वो डिज़ाइन कैसे करेंगे, तो इसके लिए जो है वो हमें क्या करना होगा कि सबसे पहले जो है वो हम लोग एक सेक्शन एज्यूम करेंगे। तो मीन्स मीन्स आप इसमें सेक्शन जो पिछला वाला आपका सेक्शन निकल के आया है, जैसे पिछला वाला हमारा अगर आपको सेक्शन याद हो तो Two fifty into three fifty हमने सेक्शन प्रोवाइड किया था, तो इससे बड़ा ही सेक्शन होना चाहिए। ओके, ये तो सेक्शन था सबसे टॉप डोम वाले रिंग बीम के लिए, यहाँ के लिए two fifty into three fifty provide किया है। तो इसमें जो है वो आप हंड्रेड टू टू हंड्रेड आप इस इंक्रीज़ कर सकते हो। तो मैंने जैसे जो है वो five hundred into seven hundred fifty assume किया है, आप चाहे तो four hundred into seven hundred कर सकते हो या फिर six hundred into eight hundred ऐसा भी प्रोवाइड कर सकते हो। ओके, अब इसमें जो है वो एक बात आपको ध्यान रखना कि बीम में यूजुअली जो है वो डेप्थ ज़्यादा होती है। ओके, बीम में अगर मैं बात करूँ तो डेप्थ ज़्यादा होती है विड्थ के हिसाब से। Okay, B is usually greater, sorry D is usually greater than B, लेकिन ये जो टैंक है ना, इंजिट टैंक, उसमें ऐसा बीम प्रोवाइड कर रहे हैं हम लोग। ओके, सो ऐसा हम लोग क्यों प्रोवाइड करते हैं, मीन्स जो डी है वो हमारा लेस दिखाई दे रहा है as compare to B, means यहाँ पे जो है वो बी ग्रेटर देन डी है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ पे कुछ लोग, कुछ जो है वो हमें एरिया ज़्यादा मिलेगा ताकि पर्सन वॉक कर सके। ओके, सो इसलिए जो है वो हमारा बीम ऐसा दिखता है इन केस ऑफ टैंक्स। तो ये बात आपको थोड़ा कन्फ्यूज़न नहीं होनी चाहिए। अब इसमें जो है वो आप देखोगे कि हमें जो है वो फिर से जो है वो मेरिडियनल स्ट्रेस निकालना होगा और हुप स्ट्रेस निकालना होगा। सो ये वाले पार्ट को भी जो है वो आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। सो अब जो है वो हम लोग इसकी टोटल बात करते हैं कि कैसे जो है वो मेरिडियनल थ्रस्ट निकालेंगे। ओके, और मीन्स ये वाला बी जो सेक्शन है आपको दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पे हम लोग को फोर्स को भी एनालाइज करना पड़ेगा कि कैसे जो है वो फोर्सेज ये सभी आ रही हैं। ओके, सो इसमें जो है वो अगर आप देखोगे तो लोड कहाँ कहाँ से आ रहा है, तो एक जो है वो ये लोड जो है वो ट्रांसफ़र हो रहा है load of the top dome, यानी कि इसका डोम का पूरा वेट इस पर आ रहा है बी वाले पे। फिर जो है वो load of the ring beam A, okay, यानी कि डब्ल्यू टू, ये भी हमारा इस पे आ रहा है बी पे, और load of the cylindrical wall W three इस पे आ रहा है, और self weight of the ring beam, यानी कि आप देखो तो टोटल चार लोड दिखाई दे रहे हैं, एक लोड और है शायद अगर आप उसे पता हो तो यहाँ पे जो है वो जो वाटर आ रही है, वाटर का भी एक फोर्स होगा। ओके, सो टोटल जो है वो पांच फोर्सेज हैं, तो ये सभी पांच फोर्सेज में हम लोग कैसे कैसे निकालेंगे तो वो, वो भी जो है वो आगे का पार्ट है। अब देखो इस पे जो है वो थोड़ा सा एनालाइज करते हैं कि जैसे ये एम सी डी है, ओके, तो मेरिडियनल थ्रस्ट जो है वो कॉनिकल डोम का होगा। ओके, तो मेरिडियनल थ्रस्ट जो है वो कॉनिकल डोम का होगा, और एम सी डी जो है वो हमारा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसको ये फाइव not है, ओके, फाइव not, और इससे पहले हम लोग फाइव वन निकाल रहे थे, ओके, फाइव वन, ये फाइव not कैसे निकालना है ये भी आगे है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे कि फोर्स को अगर आप वर्टिकल डायरेक्शन में बैलेंस करोगे तो W is equals to M C D cos phi naught आएगा, ओके, और P is equals to, P is equals to जो है वो M C D M C D sine phi naught, okay. और अभी पी डब्ल्यू को हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, ओके, जो प्रेशर आ रहा है हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर उसको अभी कंसीडर नहीं करेंगे। तो पी जो है वो होगा हमारा M C D cos, sorry sine phi zero के बराबर, और पी और इस दोनों को अगर आप रिलेशन को यूज़ करोगे तो आपको P equals to W tan phi naught निकल के आ जाएगा, ओके। सो ये वाला एक्सप्रेशन आपको पता होना चाहिए, P equals to W tan phi. तो ये सभी आपको एक दो बार आप कर लेना एग्जाम से पढ़ना, वरना एग्जाम में आप फंबल कर जाओगे ये सब करना, ओके। सो पी डब्ल्यू जो है वो horizontal force due to water pressure है। अब इसमें जो है वो हम लोग पी डैश निकालते हैं, तो P dash is equals to means total जैसे कि जो भी फोर्स लग रहा है यहाँ पे बीम पे, ओके, रिंग बीम बी पे, तो वो जो है वो P plus P W into R, okay, P plus P W into R, where P जो है वो हमने यहाँ पे रिलेशन निकाला है P equals to W tan phi naught, तो डब्ल्यू का वैल्यू आप लोगों को निकालना पड़ेगा, ओके, और पी डब्ल्यू की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी, आर की वैल्यू तो हमें पता है। So let's find out W, okay. So W find करने के लिए जो है वो W one, W two, W three, W four ये सभी फाइंड करना पड़ेगा। तो लेट्स फाइंड डब्ल्यू वन। तो डब्ल्यू वन जो है वो क्या है हमारा एम इंटू साइन फाइव। तो एम जो है वो वैल्यू कहाँ से आएगी, तो एम जो है वो हमने वैल्यू जो पहले निकाली थी, कौन सी एम की वैल्यू, तो इससे पहले जो है वो हमने ये वाली वैल्यू अगर आप देखोगे, ओके, सो जब हम डिज़ाइन कर रहे थे design of top ring beam, तो यहाँ पे एम की जो वैल्यू आ रही थी 25.8, ओके, सो 25.8 यही हमने वैल्यू यहाँ पे ली है, 25.8 इंटू साइन, और यहाँ पे जो फाइव वन है, ओके, तो यहाँ पे फाइव वन यूज़ किया है हमने। अब ये जो है वो आप फाइव वन जो है वो यहाँ पे आप देखो कि पहले वाला जो यूज़ किया था वही हमने यूज़ किया है, और उसके बाद जो है वो यहाँ पे आप टॉप बीम, टॉप डोम देखो, ओके, टॉप डोम, अब हम अभी मैं टॉप डोम की बात कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ से वेट आएगी, ओके। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसकी, इसी का यहाँ पे सेक्शन मैंने यहाँ पे बनाया है कि ये एम की वैल्यू हो गई, यहाँ पे फाइव वन हो गया, तो W is equals to क्या होगा, W one equals to M sine phi one, okay. So वहीं से जो है वो ये मैंने एक्सप्रेशन लिखा है W one equals to M sine phi one, यानी कि ये जो वेट की बात हो रही है ये वेट यहाँ की बात नहीं हो रही है, ये यहाँ की बात हो रही है, यानी कि जो डोम का वेट है वो कैसे यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रहा है वो यहाँ पे है, ओके। उसके बाद डब्ल्यू टी टू की बात करते हैं तो डब्ल्यू टू जो है वो M into sine five, W two equals to जो है वो वेट ऑफ हमारा है ring beam A, okay, ring beam A. तो रिंग बीम ए जो है वो आप यहाँ पे ये वाला रिंग बीम देखोगे तो इसमें जो है वो हमें थिकनेस ऑफ the wall को माइनस करते हैं, ओके। और आप ऐसा भी कर सकते हो कि ये इस रिंग बीम ए का पूरा वेट ले लो, लेकिन वॉल में इसका जो भी होगा पार्ट वो डिडक्ट कर देना, तो आप किसी तरह ले सकते हो। लेकिन मैंने जो है वो वॉल को डिडक्ट कर दिया है बीम में से, तो जैसे इसका पॉइंट टू फाइव जो कि इसका डेप्थ था और पॉइंट थ्री फाइव जो कि इसका विड्थ था, उस विड्थ में से मैंने थिकनेस ऑफ the wall कर दिया और into gamma of concrete, okay. और ये वन अगर आप नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, लेकिन ये गामा क्या है, gamma of the concrete, okay. तो ये आ गई हमारी one point zero nine four kilo newton per metre. W three हमारी क्या है, load of the Cylindrical Wall. तो Cylindrical Wall के लिए height into thickness into unit weight of concrete, तो ये आप वन को अभी नेग्लेक्ट करो तो ये आ रही है 19.688 किलो न्यूटन पर मीटर। ओके, और डब्ल्यू फोर हमारी क्या है, डब्ल्यू फोर है self weight of ring beam. तो वॉल में तो हमारा वेट मीन्स आप देखोगे कि वॉल में ही हमारा रिंग रहेगा ना, ये जो रिंग है ये सभी वॉल से कनेक्टेड रहेगा और सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस दिया जा रहा है, तो इसीलिए जो है वो हम लोगों ने यहाँ पे वॉल का भी जो है वो थिकनेस डिडक्ट कर दिया है। तो यहाँ पे देखोगे आप तो कि पॉइंट फाइव जो कि पॉइंट फाइव नीचे वाली जो बीम है उसका हमने एक डायमेंशन एज्यूम किया था, वो था 500 हंड्रेड इंटू सेवन हंड्रेड। सो वहीं का ये पॉइंट फाइव है इंटू पॉइंट सेवन फाइव यानी कि सेवन फिफ्टी जो उसका विड्थ हमने एज्यूम किया था, minus thickness of the wall into unit weight of concrete, तो ये आ रही है seven point one nine kilo newton per metre. अब तो डब्ल्यू टोटल करोगे तो W one plus W two W three W four सभी के वैल्यूज़ को मीन्स ऐड कर दो, तो यहाँ पे twenty three point one kilo newton per metre आ गई। ओके, अब इसके बाद जो है वो हम लोग इसकी पी डब्ल्यू की वैल्यू निकालेंगे। तो पी डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, gamma of water into H into R. ये एच कौन सी है, तो ये बस height of the beam C, beam B है। ओके, यानी कि जो बीम है इसी की हाइट है, यहाँ पे जो बीम है ना ये बीम इसी की हाइट है, तो उसकी हाइट कितनी है, 500 ही तो है, तो वही जो है वो पॉइंट फाइव हमने लिया है और इंटू सिक्स। ओके, सिक्स क्या है, रेडियस। सो हमारी twenty nine point four kilo newton per metre आ गई। तो P is equals to W tan phi naught plus P W into R. अब ये फाई नॉट कैसे निकालेंगे, तो देखो ये वाला जो है वो कुछ पोर्शन मैं आपको समझा रहा हूँ कि जैसे जो आ, इसका ऊपर वाला जो डाया था ये ट्वेल्व था और नीचे वाला डाया नाइन था कोनिकल पोर्शन में। ओके, कोनिकल पोर्शन को अगर आप देखोगे तो नीचे वाला नाइन ऊपर वाला ट्वेल्व और ये हाइट हमें पता है वन पॉइंट एट, सो यहाँ पे जो ये एंगल बन रही है वही है फाइव जीरो। ओके, तो अगर मैं मेन जो सबसे वीडियो के स्टार्टिंग में आपको डायग्राम दिखाया था, ओके, तो ये वाला आप देखोगे तो यही जो है वो फाइव जीरो है। ओके, सो यहाँ से आप ज्योमेट्री लगाकर निकाल सकते हो ना, ये वाला आपको पता है, ये वाला पता है, ये वाला हाइट पता है, तो वही ज्योमेट्री मैंने निकाल लगा के निकाल लिया, tan phi equals to one point five five upon one point eight. Okay, so यहाँ से फाइव जीरो की value thirty eight point thirty nine point eight आ गई। सो ये जो है वो वैल्यू हमारी निकल के आ गई, पी की value two ninety one point one two two ninety one point nine kilo newton. So यही हमारा जो है वो क्या है, हुप टेंशन। सो अब हम लोग ए एस टी निकालेंगे, तो A S T equals to hoop tension upon sigma S T. So ये हमारी वैल्यू आ गई two two four five point four M M square. तो हम लोग हिट एंड ट्रायल से चेक करेंगे कि कितना फाई लग रहा है, कितना डाया का बार लग रहा है और कितना लग रहा है। तो ट्वेंटी जो है वो हमें ट्वेंटी डाया का ट्वेंटी एम एम का बार लग रहा है और आठ नंबर लग रहा है इसका। सो स्पेसिंग अगर हम देखें तो इसकी one thirty nine point nine आ रही है। और फिर जो है वो हम लोग इसका, इसके लिए जो है वो A S T provided check करेंगे कि ए एस टी प्रोवाइडेड कितनी आ रही है। तो ए एस टी प्रोवाइडेड आ रही है two five one three point three M M square. Okay, so अब हम लोग इसका थिकनेस चेक करेंगे कि हमने जो है वो थिकनेस जो इस रिंग बीम की ली है, सॉरी थिकनेस नहीं, ए सी चेक करेंगे कि ये जो वैल्यू है हमने लिया है वो सही है कि नहीं। तो T upon A C plus M minus one into S T should not be greater than sigma C T allowable. So ये वाला पार्ट तो हमें पता रहता है, तो हम लोग इसमें वैल्यूज़ को पूरा पुट करके चेक करेंगे कि क्या इसकी वैल्यू से ज़्यादा रही है कम। तो वही हमने किया यहाँ पे two ninety one point nine into ten power three और ये सभी वैल्यू को पुट किया तो ये वैल्यू आ रही है पॉइंट सेवन फोर जो कि वन पॉइंट फाइव से लेस है, तो हमारा सेक्शन सेफ है। ओके, सो इसी का डिटेलिंग भी मैंने यहाँ पे किया है, तो वो डिटेलिंग ईजी है, आप देख लो, इसको समझ में आ जाएगी आपको क्या किया है हमने। सो ये देखो कि हाँ, ये वाला जो है वो हमारा सेक्शन है। ओके, जिसमें जो है ये वाला सेक्शन हमारा कितना का है, ये वाला सेक्शन हमारा है सेवन फिफ्टी एम एम का और ये वाला सेक्शन है हमारा फाइव हंड्रेड एम एम का। सो, बस यही वाला पार्ट जो है वो आप देख लो, सेवन फिफ्टी, ये फाइव हंड्रेड, यहाँ eight number of twenty five bar और ये ऊपर वाला वॉल है Cylindrical Wall. सो ये रिंग बीम हमारा बी है। Okay, so middle ring beam. So इतना तक ही हमें इसमें डिज़ाइन करना है। आप चाहे तो डिज़ाइन ऑफ डोम भी, कॉनिकल डोम भी कर सकते हो, लेकिन कॉनिकल डोम का डिज़ाइन थोड़ा हार्ड होता है, तो हमने जो है वो ये वाला डिज़ाइन कर लिया, ये वाला यहाँ पे बीम का डिज़ाइन कर लिया, फिर ये वॉल का डिज़ाइन कर लिया, यहाँ पे भी कर लिया। अभी आप देखो ध्यान से, तो अभी जो है वो हम लोगों को तीन बीम, तीन पोर्ट, तीन चीज़ें चाहें तो और डिज़ाइन कर सकते हैं। एक ये कॉनिकल डोम, दूसरा यहाँ पे जो रिंग बीम है सबसे बॉटम वाला वो, और जो यहाँ बॉटम डोम है वो भी। तो लेकिन इन तीनों का डिज़ाइन कंपैरेटिवली हार्ड होता है जो अभी तक आपने किया है उन सभी से। सो उसका डिज़ाइन जो है वो मीन्स आप चाहे तो देख सकते हो, लेकिन उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे फार्मूले आपको जो है वो याद करने पड़ेंगे और डिराइवेशन भी थोड़ा इसका हार्ड है, तो आप चाहे तो उसका बुक से देख सकते हो। मैंने इसका कुछ डिराइवेशन पार्ट किया था, ओके, लेकिन कुछ जो है वो इसमें मुझे प्रॉब्लम आ रही थी न्यूमेरिकली, सो मैंने जो है वो इसका आधा तक ही किया था। ओके, कुछ पेज मीन्स थोड़ा ही किया था, उसके बाद जो है वो मैंने छोड़ दिया था। सो कॉनिकल ऑफ, वैसे डिज़ाइन ऑफ कॉनिकल डोम तो क्वेश्चन में भी नहीं है। सो हमारा जो क्वेश्चन में जहाँ तक पूछा गया था वो सभी मैंने आपको समझा दिया है कि कैसे डिज़ाइन करना है। I hope कि आपको समझ में आया होगा, और अगर नहीं समझ में आया है तो आप एक बार फिर से वीडियो को देखें, वीडियो का पार्ट वन भी देखें, पार्ट टू भी देखें, फिर आपकी जो है वो मैक्सिमम डाउट्स क्लियर हो जाएंगी। क्वेश्चन को दो तीन बार प्रैक्टिस करें, तब जो है वो एग्जाम में आप इसे कॉन्फिडेंटली कर पाएंगे। Thanks for watching the video and have a good day.